नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ 30 खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। अगर आप मोबाइल से पैसों का लेन देन करते हैं तो आपके लिए बेहद जरूरी खबर है। दरअसल साइबर सिक्योरिटी रिसर्च की तरफ से एक नए एंड्रॉइड ट्रोजन की पहचान की गई है। यह एक तरह का खतरनाक मालवेयर है जो आपके बैंक को खाली कर सकता है। बता दें कि यह नया ट्रोजन फोन आपके मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन सिस्टम को ब्रेक करने में पूरी तरह से सक्षम है। इस नए मालवेयर को शार्क बोट नाम दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कृषि कानून को वापस लेने की घोषणा कर नागरिकता कानून विरोधी लोगों को भी ऑक्सीजन दे दी है। बसपा सांसद कुंवर दानिश अली ने ये कहा है और उन्होंने आगे ये भी कहा है कि केंद्र सरकार ने कृषि कानून को वापस लेकर एक अच्छा कदम उठाया है। इससे देश के करोड़ों किसानों को लाभ होगा। उन्होंने कहा है कि अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देश के करोड़ों लोगों को भावनाओं को ध्यान में रखते हुए नागरिकता कानून को भी वापस ले लेना चाहिए। कृषि कानून रद्द होने के साथ ही नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि प्रधानमंत्री कृषि सुधार की दृष्टि से 3 कृषि कानून लेकर आए हैं। मुझे दुख है कि इन कृषि कानून के लाभ हम देश के कुछ किसानों को समझाने में सफल नहीं हो पाए। हमने कृषि कानून के बारे में किसानों को समझाने की कोशिश की, लेकिन हम सफल नहीं हो पाए। जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने कोरोना वायरस महामारी से प्रभावित अर्थव्यवस्था को संकट से बाहर निकालने के लिए शुक्रवार को रिकॉर्ड 490 अरब डॉलर यानी कि 56 ट्रिलियन येन के प्रोत्साहन पैकेज की घोषणा की है। प्रस्ताव में लोगों को नकद सहायता और बुरी तरह से प्रभावित व्यवसायों को आर्थिक सहायता प्रदान करना शामिल था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को शून्य बजट आधारित कृषि को बढ़ावा देने, देश की बदलती जरूरत के अनुसार खेती के तौर तरीके को बदलने और न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP को अधिक प्रभावी और पारदर्शी बनाने के लिए एक समिति के गठन की घोषणा की है। केंद्र सरकार के 3 कृषि कानून को निरस्त करने के फैसले की घोषणा करने के बाद राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में प्रधानमंत्री ने कहा कि कृषि क्षेत्र के लिए सरकार ने एक और महत्वपूर्ण फैसला किया है। इजरायल द्वारा अरब गणराज्य पर हवाई हमले के जवाब में ईरान समर्थक बलों ने सीरिया में अमेरिकी सैन्य चौकी पर ड्रोन से हमला कर दिया है। इस बात की जानकारी अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट ने दी है। ज्ञात हो ये हमला अक्टूबर महीने के आखिरी हफ्ते में सीरिया में स्थित अमेरिकी सैन्य ठिकानों पर ड्रोन से किया गया है। तमिलनाडु में बारिश का कहर जारी है। प्रदेश के वेल्लोर जिले में भारी बारिश के बीच एक घर गिरने की खबर आई है। इस हादसे में 4 बच्चे समेत 9 लोगों की जान भी चली गई है। मुख्यमंत्री MK Stalin ने घटना में जान गंवाने वाले लोगों के परिवारों को 5-5 लाख रुपए के मुआवजे देने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि तमिलनाडु में 1 अक्टूबर से शुरू हुए मौजूदा उत्तर पूर्व मानसून के दौरान अब तक सामान्य से 61% अधिक बारिश दर्ज की गई है। अमेरिका जापान के वरिष्ठ राजनयिकों ने दक्षिण कोरिया के साथ सहयोग के महत्व की फिर से पुष्टि की है, जिसके एक दिन बाद जापान के उप विदेश मंत्री ताकेओ मोरी ने एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस का बहिष्कार किया, जिसे उनके अमेरिकी समकक्ष ने एक असंबंधित द्विपक्षीय मुद्दा कहा था।
पनोरमा ग्रुप के ई होम्स पनोरमा में शुक्रवार को ध्वजारोहण किया गया। इस मौके पर कई महान विद्वान आचार्य शामिल हुए। इस मौके पर पनोरमा ग्रुप के रितेश झा, पूजा दीप्ति चौधरी, चंदन मनखुश मिश्रा, अरुणेश झा, अभिषेक मिश्रा, अनुराग कश्यप समेत कई लोग मौजूद रहे। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने शुक्रवार को कहा कि भारत और चीन अपने संबंधों को लेकर विशेष तौर पर खराब दौर से गुजर रहे हैं, क्योंकि बीजिंग ने समझौतों का उल्लंघन करते हुए कुछ ऐसी गतिविधियां भी की हैं जिनके पीछे उनके पास अब तक विश्वसनीय स्पष्टीकरण नहीं है। कृषि कानून की वापसी के ऐलान के साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यूपी के 3 दिवसीय दौरे पर गए। पीएम मोदी ने आज सबसे पहले बुंदेलखंड के महोबा और झांसी का दौरा किया। महोबा में वो हर घर नल का जल योजना का शुभारंभ करते देखे गए, तो वहीं झांसी में राष्ट्रीय रक्षा समर्पण पर्व का हिस्सा बने। राजधानी दिल्ली के प्रगति मैदान में बीते 5 दिनों से विशेष लोगों के लिए चल रहा 40वां इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर आम जनता के लिए शुक्रवार यानी 19 नवंबर से पूरी तरीके से खुल गया है। क्रिप्टो करेंसी को लेकर दुनिया भर में रुझान बढ़ रहा है। भारत में भी क्रिप्टो करेंसी के निवेशकों की संख्या में इजाफा देखा जा रहा है। हालांकि कोई नियामक न होने के चलते देश में खुलकर कारोबार अभी नहीं हो रहा है, लेकिन जो संकेत मिल रहे हैं उसके मुताबिक सरकार इसे रेगुलेट करने को लेकर नए साल की शुरुआत में निर्णय ले सकती है। बिहार के कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने दावा किया है कि कृषि कानून जो अभी वापस लिया गया है उसे आने वाले समय में फिर से लागू किया जाएगा। उनका कहना है कि कृषि कानून का पुनर्जन्म होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विशाल हृदय और विराट व्यक्तित्व है। वो जल्द ही किसानों के छोटे समूह को समझाने में सफल होंगे। कुछ किसान ही कानून से नाखुश थे, बाकी ने सहर्ष कानून को स्वीकार किया था। ऐसे में जो नाखुश थे उन्हें समझाने का प्रयास होगा। अभिनेता रणवीर सिंह का शो the big picture में जमकर धमाल देखने को मिलता है। सुपर एनर्जी से भरे रणवीर शो को अपने आने वाले कंटेस्टेंट के साथ भी जमकर मस्ती और मजाक करते नजर आते हैं और जब इस शो पर स्पेशल गेस्ट पहुंचते हैं तो मजा दोगुना हो जाता है। इस बार उन्होंने शो में डेली सोप सीरियल की क्वीन एकता कपूर और एक्ट्रेस मौनी रॉय दिखाई देंगी, जो उनके सवालों का जवाब देंगी। इस दौरान रणवीर नागिन के अवतार में भी नजर आते हैं। किसान कानून रद्द होने के बाद अभिनेता सोनू सूद ने ट्वीट करके कहा कि किसान वापसी अपने खेतों में अब किसान आएंगे और देश के खेत फिर से लहलहाएंगे। धन्यवाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, इस ऐतिहासिक फैसले से किसानों का प्रकाश पर पूरब और भी ऐतिहासिक हो जाएगा। जय जवान जय किसान। अगर आप मेट्रो से सफर करते हैं तो सावधान। दिल्ली मेट्रो की येलो लाइन के राजीव चौक केंद्रीय सचिवालय खंड पर मेट्रो सेवाएं 21 नवंबर को सुबह कुछ घंटों के लिए निलंबित रहेगी। येलो लाइन दिल्ली में समयपुर बादली को गुरुग्राम के हुडा सिटी सेंटर से जोड़ती है। दिल्ली मेट्रो ने आज ट्वीट कर जनता को इस बारे में जानकारी दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को 3 कृषि कानून को वापस लेने के ऐलान के बाद विपक्षी दलों ने तीखी प्रतिक्रिया देना शुरू कर दिया है। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव, बसपा मुखिया मायावती, कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी, सपा के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने केंद्र सरकार पर हमला बोला है और सरकार की नीयत पर आशंका जताई है।
मिस्टर 360 डिग्री के नाम से मशहूर साउथ अफ्रीकी बल्लेबाज एबी डिविलियर्स अब मैदान पर छक्के चौके की बारिश करते नजर नहीं आएंगे। क्रिकेट फैंस अब हैरत में डाल देने वाले शॉट्स नहीं देख पाएंगे क्योंकि एबी डिविलियर्स ने क्रिकेट को अलविदा कह दिया है। साल 2018 में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने वाले डिविलियर्स ने अब T20 league cricket को भी अलविदा कह दिया है। रूस की मानवीय सहायता की पहली खेप अफगानिस्तान पहुंच गई है। 36 टन मानवीय सहायता ले जा रहे 3 विमान गुरुवार को काबुल हवाई अड्डे पर उतरे। आटा, खाना पकाने के तेल, कंबल सहित सहायता राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अफगान अधिकारियों को सौंप देने की खबर सामने आई है। कर्नाटक में 48 घंटों के लिए भारी बारिश की भविष्यवाणी की गई है। सरकार ने बेंगलुरु शहरी, बेंगलुरु ग्रामीण जिलों सहित 7 जिलों में स्कूल कॉलेज के लिए छुट्टियों की घोषणा की है। इस बीच कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई पिछले सप्ताह से लगातार हो रही बारिश के कारण राज्य में स्थिति की समीक्षा करने के लिए जिला प्रशासन के साथ शुक्रवार को एक बैठक की अध्यक्षता करते भी देखे गए। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस फैसले पर कई सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि सरकार ने मंत्रियों ने किसानों को क्या क्या नहीं कहा, आंदोलनजीवी, गुंडे, आतंकवादी, देशद्रोही, इन सबको किसने बुलाया। जब यह सब कहा जा रहा था तो पीएम चुप क्यों थे। प्रियंका गांधी ने पीएम मोदी द्वारा दिए गए बयान पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि उन्होंने खुद आंदोलनजीवी शब्द का इस्तेमाल किया है। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह और भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 3 कृषि कानून को निरस्त करने की घोषणा का स्वागत किया। शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री ने उल्लेखनीय राजनीतिज्ञता दिखाई है और नड्डा ने कहा कि इस फैसले से देश में भाईचारे का माहौल बनेगा। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा है कि भारत चीन अपने संबंधों को लेकर विशेष तौर पर खराब दौर से गुजर रहे हैं, क्योंकि बीजिंग ने समझौतों का उल्लंघन करते हुए कुछ ऐसी गतिविधियां की हैं जिनके पीछे उनके पास अब तक विश्वसनीय स्पष्टीकरण नहीं है। लाइव म्यूजिकल शो में अक्सर आपने सिंगर के अच्छे गाने पर तालियों की गड़गड़ाहट और बारिश देखी होगी, पर क्या कभी नोटों की बारिश देखी है? बारिश भी ऐसी कि नोटों से एक सूटकेस भर जाए। सुनकर आप भी हैरान हो रहे होंगे, लेकिन यह हकीकत है। लाइव कार्यक्रम के दौरान सिंगर पर नोटों की ऐसी बारिश गुजरात के अहमदाबाद में लोक देरा में देखने को मिली। इस कार्यक्रम का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। नरेंद्र मोदी सरकार के कृषि कानून का सबसे अधिक विरोध पंजाब में हुआ। इन कानूनों ने वहां की राजनीति की दिशा भी बदल दी है। शिरोमणि अकाली दल ने भाजपा से रिश्ता तोड़कर नरेंद्र मोदी सरकार से समर्थन वापस ले लिया था। सरकार में शामिल अकाली दल की हरसिमरत कौर बादल ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। कृषि कानून की वापसी के पीछे पंजाब की राजनीति भी एक वजह बताई जा रही है। पेट्रोल डीजल पर टैक्स में कटौती करने के बाद सरकार अब ATF यानी कि हवाई जहाज के फ्यूल पर टैक्स में कटौती करने की तैयारी कर रही है। विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि देश के 7 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने जेट फ्यूल पर वैल्यू एडेड टैक्स को घटाकर 4% से कम कर दिया है।
देश में आज कोरोना संक्रमण के 11,106 नए मामले सामने आए हैं, जबकि पिछले 24 घंटे के दौरान 459 मरीजों ने दम तोड़ दिया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि भारत में कोविड-19 के एक्टिव मरीज अब कम होकर 1.26 लाख रह गए हैं। वहीं पिछले 24 घंटे में देश भर में संक्रमण से 12,789 लोग ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद कोरोना से अब तक ठीक होने वालों की संख्या 3,38,97,921 हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कृषि कानून को वापस लिए जाने के बाद उम्मीद जताई जा रही है कि किसान अपना आंदोलन वापस ले लेंगे और प्रदर्शन स्थल से अपने घर की तरफ लौट आएंगे। लेकिन किसान नेता राकेश टिकैत ने इन सब अटकलों को खारिज कर दिया है और कहा है कि जब तक तीनों कृषि कानून संसद में वापस नहीं होते तब तक किसान नहीं जाएंगे। गुरु नानक देव जी महाराज के 552वें प्रकाश पर्व के मौके पर बिहार शरीफ के मुगल कुआं गुरुद्वारा में कार्यक्रम का आयोजन हुआ। इस मौके पर रवि सिंह ग्रंथी द्वारा गुरु ग्रंथ साहिब का सहज पाठ किया गया। वहीं अरदास के बाद उपस्थित लोगों के बीच खीर और कड़ा प्रसाद का वितरण भी किया गया। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सागर भारती, दीपेंद्र कुमार, संजन कुमार, नुन्नू कुमार, नीतीश कुमार, दीपेंद्र कुमार, अनुराग कुमार, गौरव कुमार शर्मा, राजेश कुमार यादव, उमेश कुमार, डीएन सिंह। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार पीएम मोदी के किसान कानून वापस लेने का फैसला सही था या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।